नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम कई सप्ताह से सितंबर के महीने में 9-11 सितंबर 11 2001 में जो आतंकवादी हमला हुआ था अमेरिका पर, उसके 20 साल पूरे हो जाने पर एक विशेष श्रृंखला प्रेजेंट करते आए हैं, जिसमें 20 साल बाद इसके अलग-अलग पहलुओं पर हमने अलग-अलग विशेषज्ञों से बात की। इस श्रृंखला की आज आखिरी कड़ी हिंदुस्तान और उसके नेबरहुड या फिर आस पड़ोस, वहाँ हमारी नीति, हमारी राजनीति, हमारे आसपास के मुल्कों की राजनीति, उनकी पॉलिसी और सबसे अहम बात, इंडिया की नेबरहुड स्टैंडिंग इस 20 सालों में किस तरह से बदली, क्या कुछ बदला और अभी हमारी स्थिति क्या है, हमारे इक्वेशंस क्या है इस नेबरहुड में। तो हमारे साथ बात करने के लिए आज जुड़े हैं बहुत वरिष्ठ पत्रकार आनंद सहाय, जो हमारे इस पेशे में सीनियर रहे हैं। तो आनंद भाई, इस कार्यक्रम में जुड़ने का बहुत बहुत धन्यवाद। जब सितंबर 11 में जब हमला हुआ था तो उसका एक खास एक बैकड्रॉप था हिंदुस्तान की राजनीति में। जुलाई में आगरा समिट हुआ था और उसके ठीक कुछ महीनों के बाद दिसंबर 13 पार्लियामेंट पर एक अटैक हुआ था। ग्लोबल War on Terror इसी दौर में शुरू हुआ था। श्रीनगर में स्टेट असेंबली पर हमला भी सितंबर के महीने के ठीक थोड़ा पहले ही हुआ था। तो इस बैकड्रॉप में और इसी बीस, 20 सालों में जो हम देख रहे हैं, तब 2001 से लेकर 21 के बीच में हमारी पूरी जो नेबरहुड में सब देश की, हर देश की राजनीति में मूलभूत परिवर्तन आया है। चाहे हम बांग्लादेश की देखें, चाहे हम नेपाल की देखें, चाहे हम Pakistan की बात करें, Aghanistan की तो बात सब कुछ पूरा 20 साल बाद everything is being unravelled, Sri Lanka और चीन भी, क्योंकि चीन भी हमारे इस बड़े नेबरहुड का एक हिस्सा है। तो मोटे तौर पर हमारी नेबरहुड की जो पॉलिसीज रही हैं और जो स्टैंडिंग है उसके बारे में अगर हम लोग बातचीत शुरू करें तो आप किन मुद्दों से बातचीत को शुरू करना चाहेंगे?
देखिए, ये सारी बातें जो हैं जिनका आपने उल्लेख किया अभी, <clears throat> बहुत ही <clears throat> ड्रामेटिक बातें हैं और हुई हैं, सिर्फ इस दुनिया के इस कोने में नहीं और जगहों में भी हुई हैं। लेकिन चूँकि यहाँ पर Pakistan और Aghanistan ये दो देश हैं और भारत,
जी।
Kashmir को लेकर के भारत और Pakistan के बीच जो बहुत ही तेज़ तीखा मतभेद रहा है इंडिया के पार्टीशन के बाद से ही, वो अलग अलग उसके स्वरूप हमको देखने को मिले।
जी।
लेकिन 2001 के बाद जो है उसका ये टेररिज्म जिसको हम 2001 का उल्लेख इसलिए हो रहा है, war on terror, President George W Bush का वो था War on Terror, और उसको लेके ये सारे देश जितने जितना नाम गिनाया आपने, ये सब अपने अपने अलग अलग कारणों से इंटरनली उलझे हुए थे बहुत सी बातों को लेकर।
terror. हम्म। जी।
उसमें एक्सट्रीमिस्ट रेडिकलाइजेशन ऑफ यूथ,
हर हर देश में उस तरह का तबका था।
माने जहाँ पर एक एक ख़ास धर्म प्रधान देश है वो, या जहाँ पर एक उनकी आबादी कस के है वो, लेकिन श्रीलंका के केस में जो टेररिज्म चल रही थी वो इस धर्म विशेष की तरफ से नहीं चल रही थी, वो चलाने वाले किसी और धर्म के थे, ठीक है।
या जी। और
और उनको उकसाने के लिए या जिसके विरोध में वो ये सब कर रहे थे वो भी एक बुद्धिस्ट क्लर्जी थी वहाँ पर, वहाँ पे इस्लामिक फैक्टर उस समय नहीं आया था। तो ये एक रेडिकलाइजेशन और एक्सट्रीमिज्म जो है ये अलग अलग तरह से आ ही रहा था सामने। और उसके बाद जब ये दुनिया का सबसे पावरफुल देश, जबकि सोवियत संघ के विलीन होने के बाद एक एक ही सबसे बड़ा देश बचा था, यूनिपोलर वर्ल्ड जिसको कहते थे, कि बस एक ही वो है, एक ही पोल है पूरी दुनिया में, दूसरा पोल ध्वस्त हो चुका है।
हम्म। जी। आप अमेरिका की बात कर रहे हैं।
अमेरिका की बात करें, जब उनकी ओर से एक नीति निकाली गई War on Terror की, उसमें उसकी आलोचना खुद अमेरिकन ने भी की है, उसके बाद ह्यूमन राइट्स वॉच वालों ने भी की है।
हम्म। जी।
उसका एक ये था कि अब उस पर देखिए उस समय उसी के रिएक्शन में बहुत कुछ हुआ है जो हम कि उसमें एक दो बात देखने के लायक है।
जी।
प्रेसिडेंट बुश के जो वाइट हाउस के जो वकील थे,
हम्म।
उन्होंने पूरा एक टॉर्चर का वो बनाया, एथिक्स कोड बनाया, उसके अंदर फॉर्मली टॉर्चर को एक प्रॉपर हिस्सा बनाया गया अमेरिकन पॉलिसी का।
हम्म।
और उस समय जो उनके अटॉर्नी जनरल थे उन्होंने कहा जनीवा कन्वेंशन जो हैं ये क्वेंट हैं और ऑब्सोलीट हैं।
जी।
मतलब क्वेंट और ऑब्सोलीट को क्या कहेंगे कि ये एक, चलिए एक इरादा अच्छा है, इस तरह की बात है, है ना, ऑब्सोलीट है, इनकी कोई अब आवश्यकता नहीं है।
हम्म।
सबसे पावरफुल डेमोक्रेटिक देश माना जाने वाला जो देश है वहाँ पर ये हो रहा है कि टॉर्चर, इम्प्यूनिटी, आपको अगर 9/11 पे अटैक, 9/11 वालों ने अटैक किया आपके ऊपर, तो उसके बदले में आप, ये तो हो गया कलेक्टिव पनिशमेंट,
जी। जी।
एक पूरी सोसाइटी के ऊपर, एक पूरे देश के ऊपर। जैसे आपके मोहल्ले में कोई भारी क्राइम हो गया तो आपने पूरे मोहल्ले को पनिश कर दिया, तबाह कर दिया, ये ने आपने छानबीन नहीं की।
जी। पूरे मोहल्ले को तबाह कर दिया। जी। जी।
तो जो इस तरह का जो रुख अमेरिका ने अपनाया, इसका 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 असर जो है बहुत बड़े पैमाने पर हुआ।
हाँ, इसका इफ़ेक्ट और मुल्कों पे भी हुआ, हम सब पर हुआ।
और अमेरिका ने Aghanistan के ऊपर जो <clears throat> वहाँ पर वो आए, ये कह के कि Aghanistan ने Osama Bin Laden को जगह दी, रहनी दी, शरण शरण दी, ठीक है।
शरण दिया रखा।
और अमेरिका ने उनसे कहा कि ये हमको आप दे दीजिए इस आदमी को और हम कुछ भी नहीं करेंगे। वैसा नहीं किया Taliban ने।
हम्म।
ये तो हो गई Aghanistan की कहानी। लेकिन इराक़ में क्या हो रहा था? इराक़ में कोई जस्टिफिकेशन तो था नहीं।
जी।
तो अमेरिका ने कई तरह के अपने टारगेट्स को हिट करने की कोशिश की, जो
तो हमारे नेबरहुड पे क्या इसका असर पड़ा?
हमारे नेबरहुड में पहले तो Pakistan ज़रा सहम गया। रिचर्ड हास नाम के एक आदमी थे policy planning division state department में। आजकल वो <clears throat> वो काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशंस के प्रेसिडेंट हैं। वो उन्होंने सीधी धमकी दी अमेरिका को कि अगर आप कोऑपरेट नहीं करते हैं, उनका मानना था और सही मानना था कि Taliban को इन्होंने शह दिया है Pakistan ने, अगर आप कोऑपरेट नहीं करते हैं हमारे साथ तो जो उन्होंने जो उनके वर्ड्स थे, वोकेबलरी जो अल्फाज थे, we will bomb you back to the stone age.
Pakistan ने। हाँ। हम्म।
तो ये सुन करके बिल्कुल घबरा गए Pakistan और Pakistan के जो डिक्टेटर थे उस समय, उन्होंने अपनी किताब में, मेमोआर्स में, लाइन ऑफ फायर में
Pakistan की सत्ता, सरकार जो थी, परवेज़ मुशर्रफ की बात कर जी।
मुशर्रफ ने कहा भी है कि हम लोगों ने वो उनके साथ इस तरह से समझौता किया अंडर ए थ्रेट, इस तरह से करके। तो जब वो हो गया
हम्म।
तो उसके बाद नेचुरली देखिए Pakistan भी वो डबल गेम खेलते रहे, एक तरफ कोऑपरेशन और साथ ही साथ टेररिस्ट ग्रुप्स को उन्होंने बढ़ावा देकर कुछ Kashmir के तरफ भेजा, कुछ Aghanistan भेजा, इस तरह से वो चलता रहा।
उन्होंने भी बढ़ाया और जी जी।
तो वायलेंस बढ़ी। आप ये पाएंगे हर एक सोसाइटी में जहाँ जहाँ जिसका आपने जिक्र किया है, expenditure on military, intelligence, police, मैंने सिक्योरिटी अपरेटस जो है ना, तो बजट में इस ये इस इसमें इजाफा होता चला गया।
सब सब मुल्कों में बढ़ा। जी। जी।
और जो बजट के जो दूसरे हिस्से हैं उन्हीं से निकाल के आप डालेंगे। तो एक मिलिट्रिस्ट स्टेट, पुलिस स्टेट, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे बन गए उस तरह से, लेकिन उस दिशा में जाने लगे। और बहुत सी जगह जैसे चीन की बात की आपने, जो वीगर पॉपुलेशन है, वन मिलियन यानी दस लाख वीगर्स को उन्होंने डिटेन कर लिया कि अपना धर्म छोड़ो, अपनी भाषा और कल्चर छोड़ो।
जी। हम्म। जी।
इजिप्ट में अल सीसी जो हैं वो भी डिक्टेटर बन के आए, उन्होंने हज़ारों को डिटेन कर लिया इसी तरह से कि War on Terror है, टेररिज्म का वो नाम पे।
एक, एक हम हम आपको बता रहे थे कि ये जो विशेष जो श्रृंखला हमने की है तो इसमें एक चीज़ जो उभर के आई, जो एक पहले के एक एपिसोड में एक एक्सपर्ट के साथ बातचीत करते हुए कि हिंदुस्तान की सरकार ने, मतलब तीन सरकारें रही हैं अगर रेजीम्स की बात करें 2001 के बाद से, पहले एनडीए की सरकार थी जो वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, उसके बाद 10 साल यूपीए की सरकार रही 2004 से लेके 14 तक मनमोहन सिंह के नेतृत्व में, और 2014 से नरेंद्र मोदी के अंडर में अभी ये सरकार चल रही है। तो इसमें एक तो ये हुआ कि 2001 में दो चीज़ें जो सबसे अहम हुई कि Kashmir में जो आंदोलन चल रहा था वो पूरी तरह से उसका जो एक इंटरनेशनल सपोर्ट था वो पूरी तरह से डिसअपेयर कर गया, और जो हिंदुस्तान Pakistan का जो रिश्ता था वो एक तरह से डी हाइफनेट हो गया। और उसी तरह से पिछले 20 सालों में हमको हमारे जो अलग अलग जो हमारे जो आस पड़ोस के जो मुल्क हैं उन सब के साथ रिश्तों में एक मूलभूत परिवर्तन आ गया। आ, ये परिवर्तन को आप कैसे देखते हैं? मतलब अगर हम बात करें कि Pakistan के साथ हिंदुस्तान के रिश्ते में जो परिवर्तन आया वो क्या आया, नेपाल के साथ क्या आया, बांग्लादेश के क्या साथ क्या आया, और श्रीलंका के क्या साथ क्या आया, और चीन की तो बात है ही, चीन के साथ अभी हाल ही में पिछले साल की बात है कि एक बहुत बड़ा मेजर मिलिट्री क्राइसिस जो अभी भी क्राइसिस है, लेकिन शायद भारत सरकार उसको उतनी तवज्जो नहीं दे रही जितना देना चाहिए।
इन सब चीज़ों को हम 9/11 से नहीं जोड़ रहे हैं अपने माइंड में।
जी।
एक ही
एक कालखंड के तौर पे हम देख रहे हैं, उसका इम्पैक्ट नहीं है, मानते हैं।
एक कालखंड के तौर पर हम देख, हाँ, उसका उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट नहीं है।
जी।
Pakistan के साथ रहा है, चूँकि एक्सट्रीम रेडिकल रिलीजन को बढ़ावा देना, उससे निकले टेररिज्म को बढ़ावा देना, ये Pakistan की पॉलिसी बहुत उसके 9/11 के पहले से भी रही है और बाद में रुकी नहीं, थोड़े दिन के लिए ठहर गई थी लेकिन रुकी नहीं उस तरह से।
जी।
लेकिन अब चीन की बात करेंगे, चूँकि आज चीन सबसे शक्तिशाली देश है अमेरिका के बाद, चाहे आर्थिक मापदंड पे आप देखेंगे या किसी मिलिट्री या और बाकी इस चीज़ में।
जी, या मिलिटरीली,
तो अब 9/11 हो जाने के बाद दो तीन चीज़ें हुई। एक तो अमेरिका का जो क्या कहेंगे उसको, preponderance of power, Soviet Union के ख़त्म हो जाने के बाद सबसे ज़्यादा शक्तिशाली देश वही माना गया। उसके ऊपर जब अटैक हो गया, जो कि पहली बार अमेरिकन मेनलैंड के ऊपर हुआ था, और उसके बाद लगातार एक दो चीज़ें और हुई। एक तो फाइनेंशियल क्राइसिस हो गया 2007-8, ये सब चला।
जी,
तो उसके बाद ये देखा गया कि अमेरिका जो है जितनी शक्तिशाली लोग समझते थे उतनी शायद नहीं है।
शायद उतनी नहीं है। जी।
और चीन, रूस, सोवियत संघ के विलीन हो जाने के बाद भी रूस ज़्यादा असर्टिव होने लगे, ज़्यादा एग्रेसिव होने लगे।
जी।
इस माहौल में अमेरिका का पावर जो है वो डिसिपेट, जो थोड़ी बहुत उसमें जो कमी आने लगी, उस उससे चीन का उभरना जो है, चीन और बाकी देशों के कंपैरिजन में सबसे ज़्यादा ताकतवर था।
जी।
तो वो जो है वो उभर के बहुत तेज़ी के साथ ऊपर आया। और इसलिए जब अभी आपने बात की लद्दाख की, तो अगर चीन उस तरह से नहीं ऊपर उठा होता, वो उठा है उसी पीरियड में, और अगर अमेरिका उतना नीचे नहीं चला गया होता तो हो सकता है, अब ये तो स्पेकुलेट करने की बात है कि हो सकता है कि चीन की जो के जो एग्रेसिव एक्शंस रहे हैं, सिर्फ लद्दाख में ही नहीं, साउथ China सी में, चारों तरफ, वो इस तरह से उभर कर नहीं आते।
हम्म। जी। हम्म। हाँ बिल्कुल हाँ। हम्म। बाकी साउथ China सी में भी रहा है और पूरे
तो एक ये बहुत बड़ा एक इंटरनेशनल इंटरनेशनल हाँ
लेकिन बहुत लोग मानते हैं कि इसमें जो जिस तरह से जो चारों तरफ से कहा जाता है कि हिंदुस्तान एक तरह से घेरे में आ जा रहा है चीन के एग्रेसिव पॉलिसीज़ की के चलते, तो इसमें बहुत गलती ये भी मानी जाती है कि भारत की जो सरकार ने पिछले कुछ सालों में, खासतौर से 2014 के बाद से, शुरू में काफ़ी कन्फ्यूजन रहा कि कि इमीडिएटली तो जो 2014 में जो सबसे बड़ी जो एक रीडिंग वो देखी गई कि कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने स्वेरिंग इन में सार्क मुल्कों के नेताओं को आमंत्रित किया, लेकिन उसके बाद चीन के भी शी जिनपिंग यहाँ आए, उनके साथ बहुत ही मतलब हम कहें कि रोमांटिक सेटिंग्स में अहमदाबाद में एक उन्होंने पब्लिक ग्लेयर में मीटिंग की, तो झूले पे पता नहीं किसने किसको झुलाया, ये बहुत लोग कहते हैं।
चीन के झूले पे झूले, हाँ,
आप जैसे विश्लेषकों ने उसको बहुत तरह तरह से उसको इंटरप्रेट किया था। तो खैर मैं जो कह रहा हूँ कि कहीं ना कहीं लगता है कि शायद हिंदुस्तान की सरकार की तरफ से काफ़ी कुछ कमी रह गई है, जिसकी वजह से हमारी नेबरहुड में जो स्टैंडिंग थी वो पिछले 20 सालों में बहुत मूलभूत उसमें परिवर्तन आया है।
वो ख़ास तौर से आज आया है पिछले सात साल में।
जी।
वाजपेयी के काल में जब वाजपेयी एक बार प्रधानमंत्री बन गए ठीक से, उनको झटका लगा, फिर नो कॉन्फिडेंस, वो सब हो चुका, और जब पूरे लगातार पाँच साल उन्होंने हाँ हाँ लगातार रहे।
जी। हाँ, लेकिन 2001 के बाद से वो काफ़ी मजबूती से आ गए। हाँ
तो तो हमें लगता है कि वाजपेयी गवर्नमेंट ने थोड़ा रिट्रीवल का प्रोसेस शुरू किया।
जी।
उन्होंने Pakistan के साथ बातचीत करने की कोशिश की, उनको कुछ रिस्पॉन्स भी मिला।
हम्म।
Pakistan की तरफ से।
2002 में पार्लियामेंट पे अटैक होने के बाद सेटबैक हुआ, लेकिन उन्होंने फिर शुरुआत की 2004 में।
फिर फिर लाहौर गए, लाहौर, हाँ लाहौर की यात्रा हुई,
हाँ, फिर 2004 में जी नहीं, लाहौर की यात्रा तो पहले हुई थी, लेकिन 2004 में वो फिर सार्क समिट के समय गए और वहाँ पे जाके उन्होंने उनसे फिर से <clears throat> बायलैटरल टाइज को रिवाइव किया।
हाँ पहले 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 हुई, हाँ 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 और फिर एक तो वो वो फिर रहा, और ये तो Pakistan को ही बात। जहाँ तक नेपाल की बात है, हम सिर्फ भारत को, चूँकि हम यहाँ रह रहे हैं और सबसे बड़ा देश है इस रीजन का भारत, साइज़ में और पॉपुलेशन में और रिसोर्सेज में, तो भारत को ही मतलब ये कह के कि आपकी ये नीति गलत हो गई इसलिए ऐसा रिश्ता हो गया, लेकिन वो मेरे ख्याल से पूरी तरह से उचित नहीं है, क्योंकि इन हर एक देश में इनके अपने अपने डायनामिक्स भी तो चल रहे हैं।
जी। जी। वो ठीक नहीं होगा, ठीक नहीं होगा।
चीन ची, चीन के अंदर China फैक्टर भी रहा है, और चीन के अंदर काठमांडू वैली में ख़ास तौर से, और जब राजा साहब थे उसके बाद भी, और फिर जब माओइस्ट बन के आए उसके बाद भी, एक मतलब प्लेइंग the China card की जो बात है, और हर एक उनके जो बड़े प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए भारत को ज़िम्मेदार ठहराना, ये सब जो है ये ये तो काफ़ी पुरानी बात चल रही है, बिफोर मनमोहन सिंह, बिफोर वाजपेयी, बल्कि एम के रसगोत्रा जो पुराने फॉरेन सेक्रेटरी हमारे थे, उनकी उनके जो मेमोआर्स हैं, जब वो बच्चे थे बिल्कुल फॉरेन सर्विस में डिप्टी सेक्रेटरी वगैरह लेवल के थे, तब से वो देख रहे हैं इस बात को, इसका उसमें काफ़ी डिटेल में इसकी चर्चा भी है।
और, और China फैक्टर भी रहा है। जी जी। जी जी।
तो नेपाल को, नेपाल के लोग, यहाँ गलती ये हो गई कि चूँकि जब भाजपा के नेतृत्व में सरकारें बनी यहाँ, तो इन्होंने ये समझा कि ये हिंदू प्रधान देश है भारत, वो हिंदू प्रधान देश है, तो दोनों के बीच में ऑटोमेटिक सिनर्जी बन जाएगी,
तो हमने डोमेस्टिक हिंदुत्व डोमेस्टिकली चलता है तो हमको लगा कि इंटरनेशनल स्फीयर में भी हिंदुत्व की राजनीति चल जाएगी।
मे, मेल हो जाएगा, और एक धर्म को मानने वाले दो देश यदि हैं तो दोनों में आपस में मेल रहेगा ऑटोमेटिक। माने धर्म विशेष को एक प्रधानता दी गई इनकी सोच में। आपको याद होगा जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आए 2014 में, तो पहली बार जब वो गए काठमांडू तो किस तरह से गए वो?
जी। मुझे पूरी तरह से याद है,
ढेर सारे चंदन के लकड़ी और ये सब का इंतज़ाम किया गया। वहाँ पर आप देखेंगे पशुपतिनाथ मंदिर के फ़ोटो तो लगता है कि कोई बड़े स्वामी जी खड़े हैं वहाँ पर, कोई बड़े देश के नेता नहीं खड़े हैं।
बिल्कुल।
तो वो धर्म के नाम पर डिप्लोमेसी करने की कोशिश थी जिसका कोई आधार नहीं था, जिसका कोई आधार ही नहीं है।
पूरी तरह से नाकामयाब रहा वो।
अगर यही बात होती तब तो यूरोप के सब एक देश, सारे देश एक दोस्त बने होते, सारे वेस्ट एशिया के सारे मुस्लिम देश हैं,
जी। उनमें कोई आपस में इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शन होती ही नहीं।
माने अगर धर्म ही सब कुछ है तो।
जी।
लेकिन अगर कहते हैं मॉडर्न युग में टेररिज्म जो स्टार्ट होता है से सेवेंटीज़ में मान लीजिए, मैं आईआरए और बास्क वगैरह यूरोप में नहीं जा रहा, इस तरफ की बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले तो मुस्लिम देश के खुफिया डिपार्टमेंट्स ने एक दूसरे के खिलाफ टेररिस्ट भेजे, सब मुसलमान थे। तो लेकिन धर्म के नाम पर वेस्ट एशिया में ये किसी को इल्यूजन नहीं था कि वो हमारा और उनका एक ही धर्म है तो हम ऑटोमेटिक फ्रेंड हैं।
हम्म।
लेकिन पता नहीं क्यों यहाँ, हमारे यहाँ इस चीज़ को एक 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 भारी सत्य के रूप में मान लिया गया।
क्या इसकी वजह हो सकती है? क्या इसकी वजह ये हो सकती है कि पिछले सात सालों में 2014 के बाद से हम लोग जो हमारी फॉरेन पॉलिसी है और ख़ास तौर से जो नेपाल के कॉन्टेक्स्ट में और बाकी आस पड़ोस के मुल्कों की इसके साथ जो रिश्ते रहे हैं, उन डिप्लोमेसी के जो पॉलिसीज़ हैं उसको हमने डोमेस्टिक इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी के पर्सपेक्टिव से देखा है कि इसमें हमको यहाँ कहाँ डोमेस्टिकली कैस, कैस किस तरह से कहाँ फ़ायदा होगा तो उस तरह की हमने पॉलिसीज़ को परस्यू किया।
कहाँ फ़ायदा होगा? कहाँ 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 फ़ायदा? बिल्कुल बिल्कुल, और ख़ास तौर से पिछले सात साल में।
जी।
वाजपेयी जी के समय Vajpayee had a far better understanding, a far more nuanced understanding. Vajpayee as a personally as a leader, वो एक अलग बात है कि उनके ऊपर उनकी पार्टी के और उनकी जो जो संस्थाएं हैं उस पार्टी के इर्द गिर्द उनका भी दबाव हमेशा रहा है।
ji. जी। तो मूल मूल आ, मतलब पॉइंट ऑफ डाइवर्जेंस क्या दिखाई देता है अगर हम कहें वाजपेयी लाइन और मोदी लाइन के बीच में?
वाजपेयी लाइन में ये है कि जो है ना कि एक धर्म प्रधान ही सब कुछ होगा, हर एक हर एक इशू पे आप धर्म को ही अपनी पॉलिसी का मेन आधार करके, मैंने धर्म से जुड़ी पॉलिटिक्स की बात मैं कर रहा हूँ, मैं धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ।
जी। बिल्कुल, हाँ।
ये वेद के ऊपर चर्चा करने में इनका इंटरेस्ट नहीं है।
जी बिल्कुल नहीं।
उससे धर्म को, मतलब धर्म को धर्म को जिस तरह से भी जो भी उसकी परिभाषा दी जाए उसके हिसाब से आप उस उस आधार पर मोबिलाइज करने के लोगों को अपनी अपनी तरफ रिझाने की कोशिश, झुकाने की कोशिश करते हैं ताकि आपको वोट मिले और आप सत्ता में आएँ।
धर्म को जब राजनीति में लाई जाती है उसके बारे में बात। जी।
और एक बार आप सत्ता में आएंगे तो आप मतलब आज से 2000 साल पहले या 1500 साल पहले जो आपकी काल्पन आपका जो काल्पनिक भारत है
हम्म।
उसको आप फिर से लाके जीवित करना चाहते हैं, जो कि कहीं भी पॉसिबल नहीं।
जी।
लेकिन धर्म का हम सबसे बड़ा जो हमको लगता है ख़तरनाक रूप हम देख रहे हैं वो है Kashmir.
जी। जी।
Kashmir तो है, हम कहते हैं भारत का अटूट अंग है, ठीक है, और किसी का अधिकार नहीं उसके बारे में कुछ बोलने का दुनिया में।
जी। जी।
लेकिन Kashmir के जो लोग हैं उनको हम किस तरह से ट्रीट करते हैं, उनको हम ऑटोमेटिक मान करके चलते हैं कि ये तो किसी दूसरे कि दूसरे देश के हैं ये।
हम्म। इनकी लॉयल्टीज हमारे साथ है ही नहीं। जी।
क्यों? क्योंकि उनका धर्म अलग है।
जी।
काठमांडू के लोग जो हैं वो ऑटोमेटिक हमारे तरफ होने चाहिए, जो धर्म एक है।
हमारे, क्योंकि उनका धर्म हमारा है।
नहीं सिद्ध हुआ हो सका वो फॉर्मूला, वो वो थ्योरम सिद्ध नहीं हुआ।
और बांग्लादेश में इसमें कॉन्ट्रडिक्शन आ जाता है।
<laughs> तो तो मतलब चूँकि हमारी हमारी विदेश नीति जो है उसके कई पैरामीटर्स हैं, कई एलिमेंट्स हैं, और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपके देश के अंदर अगर शांति नहीं होगी, अगर इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा, अगर कलह रहेगी लोगों के बीच में सामाजिक आधार पर, चाहे कलह का क्लास रीजंस हो या कास्ट वॉर्स हो या रिलीजियस वॉर्स हो या एथनिक वॉर्स हो, तो आप अगर आपस में ही लड़ते रहेंगे तो फिर आपकी विदेश नीति क्या होगी?
जी। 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 जी।
तो यही यही बात है।
जी अब अब बात करते हैं हम लोग कार्यक्रम के अंत में आते आते Aghanistan के 20 साल। शुरुआत होती है 2001 में भारत और Aghanistan. उस समय हिंदुस्तान का प्रेजेंस लगभग ना के बराबर था। सितंबर 11 की जो घटना है और उसके बाद जो ग्लोबल War on Terror शुरू हुआ था तो इसके ठीक करीब दो साल से भी कम पीरियड पहले आई सी एट वन फोर जो हाईजैकिंग हुआ था, उसका वो पूरा एक हादसा हुआ था जिसमें Taliban का एक डेफिनेट रोल था, उसके बारे में मैं नहीं चर्चा कर रहा हूँ। लेकिन एक तरह से हम कहें कि Indian presence was negligible Afghanistan में उस समय जब वो शुरू हुआ था। पिछले 20 सालों में हिंदुस्तान ने अपना पार्टिसिपेशन उनके रिकंस्ट्रक्शन में Aghanistan में बहुत, उसमें बहुत मेजर गेन्स हुआ था। अब की घटनाओं के बाद से आप हिंदुस्तान की पॉलिसी जो Aghanistan के बारे में रही है, किस तरह से उन्होंने अमेरिकन विड्रॉल की जो प्रोसेस थी उसके लिए किस तरह से तैयारी की और आगे आप क्या एंटिसिपेट करते हैं Aghanistan में इन हिंदुस्तान की के कॉन्टेक्स्ट में?
भाई मेरा तो मानना है कि जो हमारी पूंजी थी Aghanistan में वो थी पीपल टू पीपल कांटेक्ट।
जी। जी।
हमने डेवलपमेंट के नाम पे इतना खर्च किया और ये कोई काबुल में जो रहा है वही जानता है।
आप तो रहे हैं वहाँ।
मैं रहा हूँ, मैं एक साल वहाँ मैंने गुजारा है लड़ाई के समय में।
जी।
वहाँ के लोगों के मन में आपके लिए इतना प्रेम है, इतना प्रेम है जिसका कोई वर्णन नहीं किया जा सकता।
जी।
और मात्र इसलिए नहीं कि आपने वहाँ पैसे खर्च किए, वो कारण है, उसके कारण कई डेवलपमेंट हुए और कोई Aghanistan का कोई भी प्रोविंस, कोई भी प्रांत नहीं बचा है जहाँ हमने रूरल लेवल पर जाके प्रोजेक्ट्स नहीं किए हों।
जी।
ये सब तो एक जगह पर ठीक है, लेकिन जो हमने ह्यूमन कैपिटल वहाँ जनरेट किया, वहाँ के लोगों को स्कॉलरशिप दिए, हज़ार स्कॉलरशिप हर साल, और स्कॉलरशिप के लिए बच्चे और बच्चियाँ जो हैं देश के हर कोने से आए।
जी। जी।
एक तो वो, और जब जाते हैं तो एक बहुत ही पॉजिटिव इमेज लेकर जाते हैं आपके बारे में, नंबर एक। नंबर दो, आपने मेडिकल, जिसको मेडिकल टूरिज्म कह लीजिए, इतनी बड़ी तादाद में दिल्ली और बम्बई के हर अस्पताल में बूढ़े बच्चे, औरत, मर्द सब आ रहे हैं इलाज के लिए, बहुत बड़ी संख्या में।
जी। हम्म। जी।
मैंने वीज़ा आपने आपने वीज़ा ने ओपन किया तो एक जो ह्यूमन कांटेक्ट है ना, वो इतना ज़बरदस्त बन गया, तो आज उसको झकझोर दिया गया है।
हाँ, बीस साल से देखते आ रहे हैं हम लोग। हम्म। बिल्कुल।
हमारी वीज़ा पॉलिसी, अब मैं दरवाज़ा बंद हो गया, मैं खुद एक पुराने वहाँ के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं काबुल के, मेरे पुराने दोस्त हैं जिनकी पढ़ाई हुई इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में आज से तीस साल पैंतीस साल पहले, और
एकदम से दरवाज़ा बंद हो गया दोबारा। जी। उनके बहुत नेता यहाँ से पढ़ के गए हमारे विश्वविद्यालयों में से।
पढ़ के गए हैं। मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरह के और भी लोग हैं जिनकी जानें ख़तरे में हैं आज,
जी, और हम उनके लिए कुछ नहीं कर रहे।
वो दरवाज़ा पर सर पीट रहे हैं अपना
जी।
कि हमको दो चार दिन के लिए भी हमको आने दीजिए और फिर हम यहाँ से किसी और देश का दरवाज़ा खटखटाएंगे, हम आपके मेहमान बन के नहीं रहेंगे परमानेंटली।
जी।
लेकिन सुन रहे हैं कि बात प्रोसेस में है, ये प्रो ये बात हफ्तों से प्रोसेस में है, और वहाँ जो सुनने को मिल रहा है Aghanistan में, काबुल के कुछ इलाकों में हाउस टू हाउस सर्च चल रहे हैं।
जी।
अब किस बात के लिए सर्च चल रहे हैं, किनको ढूंढ रहे हैं, मुझे नहीं मालूम, लेकिन बहुत से लोग ये समझते हैं कि उनकी जानें ख़तरे में हैं। और ऐसे समय में भी अगर आप अपना मुंह मोड़ लेंगे तो आपके लिए जितना भी प्रेम क्यों ना हो उनके मन में, उनको लगेगा कि शायद ऐन वक्त पर आप काम नहीं आए।
जी।
ये एक बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है।
तो अपने डोमेस्टिक राजनीति के लिए ऑब्वियसली इनको जो दरवाज़ा जो बंद किया गया है और जिस तरह से हिंदुस्तान की राजनीति में एक तरह से Taliban और सो कॉल्ड Taliban सपोर्टर्स हिंदुस्तान में जो हैं उनको डिमोनाइज करने का जो एक प्रोसेस चल रहा है, तो ये सिलसिला तो हम लोग कई सालों से देख रहे हैं कि डोमेस्टिक इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसी को हार्नेस करने के लिए हम लोग फॉरेन पॉलिसी में कॉम्प्रोमाइजेस करते आ रहे हैं गलत।
ये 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 हुआ है, इसमें तो कोई बहुत से लोगों ने इस इस बात पर सोचा है। और लेकिन अब ये बतलाइए कि आपकी जो पूरी सी ए के ऊपर जो राजनीति चल गई सरकार की ओर से, इसका रिएक्शन हुआ पब्लिक प्रोटेस्ट के द्वारा, उसमें क्या था, जो नॉन मुस्लिम्स हैं आसपास के देश में, हिंदू और सिख पॉपुलेशन मिलाकर पूरे Aghanistan में बारह सौ तेरह सौ हैं।
जी। जी। जी।
उसको लेके इतना बवंडर मचा गया। उसमें से आधे लोग तो हैं जो आज नहीं, Taliban के आने के बहुत बहुत पहले से जो पैसे वाले थे वो इंग्लैंड चले गए, कनाडा चले गए, जिनके पास कुछ कम पैसे थे वो भारत आ गए बहुत बहुत दिन पहले से।
हम्म।
लेकिन मैं तो गया हूँ, मैं गजनी में भी गया हूँ, बाज़ार में, मैं मैं कांधार में भी गया हूँ, दो तीन शहरों में तो मैं खुद जलालाबाद में मैंने देखा है, सिख दुकानदार, एक एक हिंदू मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे कांधार एरिया से, उनके उनके घर में गया हूँ, वो तो कहते हैं गांव में भी उनके लोग आज हैं।
जी। जी। हम्म।
और कभी उनके साथ कुछ ये नहीं हुआ है। लेकिन जब खौफ चलता है, जब पूरे समाज में हड़बड़ी होती है, आजकल सिर्फ हिंदू नहीं डरा हुआ वहाँ पे, मूल रूप से वहाँ के मुसलमान डरे हुए हैं। तालि ये समझ के कि Taliban आएगा तो सिर्फ हिंदू को नहीं, मैं नहीं, हम मॉडर्निटी में भी नहीं जा रहे हैं।
जी। जो भी मॉडर्निटी की खोज में है। ओके ओके।
एक ये बहुत भारी सब्जेक्ट है ये।
जी।
आप अगर टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं तो आप मॉडर्न हैं, आप मशीन गन चला रहे हैं, आप बम फेंक रहे हैं तो आप मॉडर्न हैं, है ना।
जी।
इसमें विज्ञान में और टेक्नोलॉजी में फ़र्क है।
जी।
साइंस में आपका विश्वास नहीं है, लेकिन साइंस और टेक्नोलॉजी से निकली चीज़ें हैं जो घातक हो सकती हैं, जिनको आप यूज़ कर सकते हैं, उसमें आपका पूरी रूप से विश्वास है।
जी जी।
तो हम मॉडर्निटी में नहीं जा रहे हैं। That's a very complicated and sometimes a loaded word.
right.
तो मैं ये कह रहा हूँ कि चाहे जो भी हो, मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि एक पूरे धर्म के लोग को, धर्म धर्म के फॉलोअर्स को, उनके अनुयायी को आप वो कर दीजिए। क्या हो रहा है, वो मुसलमान है। Kashmir में क्या हो रहा है, वो उस धर्म के हैं। आपको उस धर्म के लोगों से परेशानी है या एक खास उस धर्म के में से कुछ लोग जो कि एक आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, यानी एक सोच, एक धारणा के पीछे पड़े हैं, उनसे परेशानी है आपको।
परस्यू कर रहे हैं।
अब आप हिंदू ले लीजिए, ये श्रीलंका के बुद्धिस्ट ले लीजिए, या ब्रिटेन के क्रिश्चियन ले लीजिए, सारे के सारे तो एक लाइन पर नहीं चलने वाले लोग हैं, सोच अलग अलग है।
हम्म। जी।
लेकिन हमने क्या किया कि एक धर्म को एक डिस्ट्रक्टिव एक्सट्रीमिस्ट थॉट के साथ जोड़ दिया है। और ये अगर जो इसी नज़रिए से हम अपने फॉरेन पॉलिसी को चलाएंगे कि ऐसा करने से शायद, वो भी पक्का नहीं है, हमें यहाँ फ़ायदा होगा देश के अंदर राजनीति करने में, तब तो विदेश नीति तो गड़बड़ा जाएगी उससे।
जी।
और जितने भी आसपास के देश हैं आपके, आपके साथ अच्छी अच्छी बात कर लेंगे, कभी कभी कुछ कॉन्ट्रैक्ट भी दे देंगे, कुछ कर भी लेंगे, लेकिन एक मन में लगा रहेगा कि भाई आ, ये क्या हो रहा है। उनको लगेगा कि भाई अब अब मान लीजिए मैं हिंदी भाषी आदमी हूँ और मैं जाता हूँ देश के ऐसे हिस्से में जहाँ पर हिंदी नहीं बोली जाती है, वो हमको हमारे पीछे पड़ जाए डंडा लेके कि मैं हिंदी हिंदी बोलता हूँ उनके बीच में, तो या तो मैं समझूँ कि कुछ लोग मेरे पीछे पड़े हैं, या मैं उन सबको ये डिनाउंस कर दूँ कि गुजराती, मराठी, बंगला, पंजाबी बोलने वाले जो हैं वो सब उसके खिलाफ हैं।
जी। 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 सो, मोटे तौर पे ये निकल के आ रहा है कि सितंबर 11 के 2001 के बाद से जो 20 साल का जो कालखंड है, जो इसको अगर हम पीरियड के तौर पे देखें तो इसमें हम लोगों के नेबरहुड हैंडलिंग में बहुत कमियां आपके बातों से हमको निकल कर आ रहे, कमियां रही हैं,
ख़ास तौर से इस इस खंड के कुछ हिस्सों में बहुत तीव्रता के साथ।
बहुत बहुत तीव्रता के साथ मतलब कमियां रही हैं और अभी भी कोई हमको खास उम्मीद नहीं नज़र आ रही कि इमीडिएटली कोई बेटरमेंट हो सकती है, क्योंकि एक बहुत ही narrow minded political
political technology को ठीक करना पड़ेगा।
हाँ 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 अपनी सोच को ठीक करना पड़ेगा।
इंटरनल पॉलिटिकल टेक्नोलॉजी को ठीक करना पड़ेगा। <laughs>
हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो जो हम बात कर रहे थे कि ये 20 साल का जो कालखंड, नेबरहुड में इंडिया की पॉलिसी और इंडिया की स्टैंडिंग, इन दोनों में बहुत कमियाँ रही हैं। बहुत ऑप्टिमिस्टिक नोट पे नहीं आनंद साहब ने हमको छोड़ा है, लेकिन पेसिमिज्म है तो हम क्या कर सकते हैं। आज का कार्यक्रम देखने के लिए बहुत धन्यवाद।